गाइस कैसे हो आप लोग? दोस्तों मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं यूनिक सेल्फ यूनिक। गाइस ये 10 वीडियोस का इंटरव्यू मिस्टेक सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं आप सबके लिए, और आप सबसे उम्मीद है कि आप लोग इसको ढेर सारा प्यार देंगे। आप सोच रहे हो कि सर इंटरव्यू मिस्टेक ऐसा तो कभी सुना ही नहीं था। तो गाइस इस ये अपना Unique Civil चैनल है, इस पर यूनिक कंटेंट ही आता है और इस इंटरव्यू मिस्टेक सीरीज में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि इंटरव्यू में हम लोग कौन-कौन सी गलतियां करते हैं। लाइक हम लोग टेलीफोनिक कॉल आता है तो वहां पर क्या गलती करते हैं, एचआर राउंड होता है तो वहां क्या गलती करते हैं, टेक्निकल राउंड होता है तो वहां क्या गलती करते हैं, एचआर राउंड में क्या गलती करते हैं, कैट राउंड में क्या करते हैं। पूरा पैनल क्लियर किया आपने, उसके बाद भी आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, इसमें कौन सी मिस्टेक्स है भाई। ऐसे बहुत ढेर सारी मिस्टेक्स आप लोग करते हो। तो अगर आप ये 10 वीडियोस कंप्लीट डेली 5 पीएम पर आने वाला है, 5 बजे आने वाला है, अगर देख लोगे तो मेरी उम्मीद ये है कि अगर आप किसी भी इंटरव्यू में गए तो वहां पर सिलेक्शन होने का आपका मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज बढ़ जाएंगे। रीजन, आप ये 10 वीडियोस में जो गलतियां मैं बताऊंगा इनको रिमूव कर लोगे, इन गलतियों को रिमूव किए तो सिलेक्शन होने की पॉसिबिलिटीज बढ़ जाएगी। तो उम्मीद करता हूं आप लोग को पसंद आएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हो, समझते हैं जी। उससे पहले आपको एक चीज़ बता दूं कि अभी होली का सीरीज चल रहा है, आप सबको पता है कि हैप्पी होली ऑफर चल रहा है। Unique Civil का जो एप्लीकेशन है, अगर आपके पास नहीं है तो ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर प्ले स्टोर से सर्च कर लीजिए भाई, Unique Civil ऐप डाउनलोड कर लीजिए। उसके अंदर स्ट्रक्चर का पूरा all in one course आपके साथ बहुत ही कम फी में वहाँ पर अवेलेबल है और बारह तेरह लेक्चर फ्री हैं, उनको आप वॉच भी कर सकते हैं। बीम के भी लगभग, अ, क्या बोलते हैं, पूरा कंप्लीट सीरीज है बीम का, जिसके अंदर भी लगभग 180 घंटे का कंटेंट हमने डाल दिया है, आप उसको भी वॉच कर सकते हो। ऐसे ही हमने वहां पर PEB का, मतलब तीनों प्रोफाइल, चाहे बीम में जाना है आप बीम का पूरा वहां पर सीरीज देख सकते हो, PEB में जाना है PEB का पूरा सीरीज हमने तैयार कर दिया है, और अगर स्ट्रक्चर में जाना है तो ऑल इन वन एक सीरीज पूरा स्टार्ट करके आपको दे दिया है। आप लोग जाके उनमें कई फ्री लेक्चर्स हैं, उनको वॉच करिए। अगर आपको वो पसंद आते हैं तो वहां से परचेस कर सकते हैं। और साथ ही साथ अच्छी चीज़ ये है कि अभी हैप्पी होली का ऑफर चल रहा है ना यार, तो कम पैसे में आपका काम हो जाएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, समझते हैं कि यार मिस्टेक्स क्या-क्या करते हैं। आज का जो पहला मिस्टेक्स हम लोग यहाँ पर डेडिकेट कर रहे हैं वो टेक्निकल इंटरव्यू की कर रहे हैं, ठीक है। टेक्निकल इंटरव्यू में आपसे क्या उम्मीद करता है इंटरव्यूअर, इसके बारे में चलिए डिस्कस करेंगे। डेडिकेट करता हूं स्ट्रक्चर इंजीनियर को, मतलब अगर एज्यूम करो कि अगर एक स्ट्रक्चर इंजीनियर का इंटरव्यू है तो टेक्निकल राउंड में आपसे क्या उम्मीद किया जा सकता है। चलिए एकदम बात करेंगे आपसे एज अ बड़े भाई, आपसे बात करूंगा जिससे कि आपके दिमाग में आए कि हाँ यार ये सारी चीज़ें अगर नहीं आती तो मैं कैसे परफेक्ट खुद को मान लूँ, ठीक है, और अगर नहीं आती तो कैसे इसको रिमूव करूं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं जी। सबसे पहला चीज, जब एक स्ट्रक्चर इंजीनियर हायर करना होता है तो हम एक उम्मीद करते हैं उससे कि उसको बेसिक software तो आता ही होगा। अब बोलोगे सर बेसिक software कौन सा? बेसिक software होता है autocad, staad.pro और etabs। क्या ये आता है आपको? अब ऐसे बहुत से बच्चे बोलेंगे हाँ सर मुझे स्टैड आता है, etabs नहीं आता, ईटैब आता है, स्टैड नहीं आता। कोशिश करो दोनों सीख लो, आपके लिए अच्छा रहेगा। रीजन, रीजन ये होता है कि जो हाई रेज स्ट्रक्चर्स होते हैं, कंपनीज होती हैं, वो लोग etabs यूज करते हैं। जो स्मॉल स्ट्रक्चर्स होते हैं उसमें मैक्सिमम देखा जाता है कि staad.pro यूज करते हैं। तो I suggest कि अगर आप लोग करियर स्टार्ट कर रहे हो स्ट्रक्चर में तो पहला मिस्टेक ये मत करना कि आपके पास सपोज आप इंटरव्यू में गए, वहां पर आपको वहां पर रिक्वायरमेंट है स्टेट की और आपको आता है etabs, तो हो सकता है आपको रिजेक्ट कर दे। तो पहला चीज तो आपके माइंड में autocad, स्टेट, etabs और ईटेप के साथ safe जरूर सीख लेना। ये चार बेसिक software हैं, अगर ये आता है तो आपका मैक्सिमम काम हो चुका है इसके पैनल में। दूसरी चीज, एक इंटरव्यूअर आपसे क्या उम्मीद करेगा, जस्ट ये सोचो कि आप कंपनी के बॉस हो और आप किसी के इंटरव्यू ले रहे हो, ठीक है, और स्ट्रक्चर इंजीनियर के प्रोफाइल पे ले रहे हो। तो दूसरी चीज हम लोग ये उम्मीद करते हैं कि उसको लिमिट स्टेट मेथड का सारी पॉसिबिलिटीज याद होंगी। पॉसिबिलिटीज इन द सेंस उसको पता होगा कि लिमिट स्टेट मेथड में क्या-क्या चीजों पे फोकस करके डिजाइन किया जाता है, लाइक स्ट्रेंथ, सर्विसेबिलिटी, ड्यूरेबिलिटी। क्या आपको पता है ड्यूरेबिलिटी क्या होती है, ड्यूरेबिलिटी कैसे इंक्रीज करते हैं, सर्विसेबिलिटी कैसे प्रोवाइड करेंगे, स्ट्रेंथ कैसे प्रोवाइड करेंगे, इकोनॉमी को कैसे देख पाएंगे। ये कुछ पैनल्स होते हैं जो लिमिट स्टेट मेथड के अंदर होते हैं। तो क्या आपको एज पर कोड पता है कि स्ट्रेंथ को कैसे इंक्रीज करना है, सर्विसेबिलिटी को कैसे इंक्रीज करना है, ड्यूरेबिलिटी को कैसे इंक्रीज करना है, इकोनॉमी को भी मेंटेन कैसे करना है? अगर पता है तो आप परफेक्ट हो। ओके, तीसरी चीज जो आपको आपसे उम्मीद करता है कि इंटरव्यूअर कि यार अगर आप स्ट्रक्चर का इंटरव्यू देने आए हो तो आपको एटलीस्ट SFD BMD तो पता होना चाहिए। रीजन क्या है, शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट आपको पता है अगर, तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से जज कर सकते हो कि लोड कहां पर कितना आ रहा है, उसके हिसाब से आप मेंबर की डिजाइन कर सकते हो। तो आपसे उम्मीद करता है कि SFD BMD आपका क्लियर होगा। चौथी चीज वो आपसे उम्मीद करता है डिफ्लेक्शन का, क्योंकि अगर डिफ्लेक्शन आ जाता है स्ट्रक्चर में तो आप सबको पता है कि फिर बेंड होगा तो गया, ठीक है। तो डिफ्लेक्शन की आपसे उम्मीद करता है, डिफ्लेक्शन आप समझ सकते हो, बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम कितना होता है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, ये आपको पता है क्या? अगर पता है तो आप परफेक्ट है, नहीं पता है तो इन टॉपिक्स को कवर कर लीजिए। चलिए पांचवी चीज जो आपसे उम्मीद करता है कि भाई आप staad.pro, etabs ये सारी software जानते हो, ठीक है, तो फिर आप उसके अंदर मैनुअल डाटा तो डालना पड़ेगा, लाइक विंड एनालिसिस और सेस्मिक एनालिसिस आपको आता है क्या, ठीक है, क्योंकि मैक्सिमम जगहों पे तो सेस्मिक आपको यूज में आने वाला है, बट अगर विंड और सेस्मिक दोनों यूज कर रहे हैं तो क्या आपको विंड और सेस्मिक आ रहा है क्या? एक स्ट्रक्चर इंजीनियर को सिर्फ staad.pro के अंदर विंड और एनालिसिस और सेस्मिक एनालिसिस करना नहीं आना चाहिए, उसको staad.pro के अलावा या फिर etabs के अलावा हाथ से पेपर पे भी करना आना चाहिए। रीजन, रीजन यह है कि ऐसे कई जगहों पे टेक्निकलिटीज मिल जाएंगी जहां पर हो सकता है कि सेस्मिक की वजह से आपका software बहुत रेनफोर्समेंट लेने लगे, तो क्या आप मैनुअल बेस ये कैलकुलेट कर सकते हो? ठीक है, अगर हाँ तो वेल एंड गुड, नहीं तो इसको क्लियर कर लो, किसको, shear force और विंड, सॉरी, विंड एनालिसिस और सेस्मिक एनालिसिस को। चलिए मैं मान के चलता हूं आपने ये भी कर लिया। इसके बाद आपसे क्या उम्मीद करता है कि स्ट्रक्चर इंजीनियर से क्या उम्मीद करता है? वो उम्मीद करता है कि अगर वो rcc का में आने वाला है तो IS 456 के इंपॉर्टेंट जो क्लॉजेज हैं, ठीक है, मैंने Unique Civil के एप्लीकेशन पे फ्री ऑफ कॉस्ट दे रखा है, इंपॉर्टेंट जो क्लॉज है लाइक कवर है, रेनफोर्समेंट है, मैक्सिमम स्पेसिंग्स है, कॉलम साइज, बीम साइज, ये जो इंपॉर्टेंट स्पेसिफिकेशन है IS 456 में आप बहुत ढेर सारे लोगों ने बताया भी है, मैंने भी बताया है, यूट्यूब पे भी बताया हुआ है और साथ ही साथ Unique Civil Application में उसका पीपीटी भी दिया है, पढ़ डालिए भाई, इसकी जरूरत पड़ती है। चलिए ये तो हो गई छठवीं चीज के आपको कोड पता है। इसके अलावा कौन से कोड पता होने चाहिए पता है क्या आपको?
इसके अलावा अगर आप steel में जा रहे हो तो 800 सबको पता होना चाहिए, 800 2007। उसके बाद I S 875 के पांचों पार्ट आपके साथ क्लियरेंस होना चाहिए, मतलब डेड लोड के लिए I S 875 part 1, live load के लिए, विंड लोड के लिए। अब ये इतने छोटे टॉपिक्स हैं कि मैं इनके डीप में नहीं जा सकता हूँ अभी, क्योंकि ऑफकोर्स इस वीडियो में मुझे पूरा structure engineering में जो जो मिस्टेक्स होती हैं वो क्लियर, मैं क्लियर करने वाला हूँ आपके साथ। उसके बाद यहाँ पर आ, क्या बोलते हैं विंड एनालिसिस के लिए पार्ट 3, उसके बाद स्नो लोड, उसके बाद लोड कॉम्बिनेशन, ये क्लियर है क्या आपको? अगर हाँ तो well and good. I S 13920 ductile detailing का कोड आपको क्लियर है क्या? हाँ तो वेरी गुड। नहीं है तो पता होना चाहिए डक्टाइल डिटेलिंग के लिए कौन सा कोड यूज करते हैं। सेस्मिक के लिए I S 1893 use करते हैं, पता है? अगर हाँ तो कोई बात नहीं, अगर नहीं तो भाई पता होना चाहिए आपको, थोड़े से उसके इंपॉर्टेंट क्लॉजेस पता होना चाहिए आपको। अब स्ट्रक्चर इंजीनियर अगर एक हाई राइज बिल्डिंग में भी जा रहा है तो वहां पर आपसे क्या क्या फैक्टर्स वो चाहते हैं कि आपको पता हो, तो उसके लिए वो etabs यूज करेंगी कंपनी तो पक्का है। लेकिन आ, मतलब etabs क्यों? क्योंकि ईटैप में डायनेमिक एनालिसिस बेस्ट होता है, ये मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है। अब वो आपसे उम्मीद करते हैं कि आपको बेसिक चीज़ें तो आती ही होंगी, कवर वगैरह आपसे बहुत कम पूछने वाले हैं, रेयर है कि कोई पूछे। अगर कोई वो खुद स्ट्रक्चर इंजीनियर है तो हाई चीज़ पूछेगा। क्या पूछेगा? वो पूछेगा टाइम हिस्ट्री एनालिसिस आपको पता है क्या? आपको पता है क्या कि हम लोग किस तरीके से रिस्पॉन्स स्पेक्ट्रम एनालिसिस करते हैं, करते हैं तो क्यों करते हैं, ठीक है, और कब तक करते हैं, किस तरह की बिल्डिंग में करते हैं, क्या रिस्पॉन्स स्पेक्ट्रम एनालिसिस का फुल डिटेल आपको पता है? अगर हाँ तो वेल एंड गुड, नहीं तो पढ़ लीजिए भाई। पी डेल्टा एनालिसिस आपको पता है? पी डेल्टा इफेक्ट्स से क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है ये पता है क्या आपको? नहीं तो भाई पढ़ लीजिए क्योंकि इसकी आवश्यकता पड़ेगी। कई ढेर सारे कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर में पुश ओवर एनालिसिस करते हैं, क्या आपको पता है वो क्यों करते हैं? कब पुश ओवर एनालिसिस करने पर रिजल्ट जो आएगा वो कब safe है कब अनसेफ है, पता है क्या आपको? अगर नहीं तो दोस्त जाके आप पढ़ लीजिए इसको, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। कई ढेर सारे बच्चे जानते हैं कि लिफ्ट के एरियाज में हम लोग सीयर वॉल यूज करते हैं। सीयर वॉल क्यों यूज करते हैं पता है क्या? लेटरल इफेक्ट्स को कम करने के लिए, राइट। कहाँ यूज करते हैं? तो वहां पे जहां पे बिल्डिंग की ट्विस्टिंग ज्यादा हो, तो क्या आपको पता है क्या? अच्छा पता है तो उसके टाइप्स पता है क्या? सीयर वॉल के अलग अलग टाइप्स हैं, हर जगह पे अलग अलग तरह के सीयर वॉल्स यूज करते हैं, पता है क्या? उसका थिकनेस कितनी हम लोग को रखना चाहिए, रेनफोर्समेंट कितना देना चाहिए, पता है क्या? अगर हाँ तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो सीयर वॉल को डीप में जाके आपको पढ़ना पड़ेगा दोस्त। चलिए अब बात करते हैं कि आपने सपोज क्या बोलते हैं, मैं staad.pro के अंदर आ चुके हो, आपने autocad से प्लानिंग कर लिया, आपको सेंटर लाइन करना आता है क्या? यस सर, सेंटर लाइन करना आता है। आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो तुरंत सीख लो, सेंटर लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस। चलिए सेंटर लाइन भी आपने सीख लिया। सेंटर लाइन के बाद जब आपने इसको इंपोर्ट किया किसी भी software में, स्टैड या ईटैब, मेरे लिए कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों में से कोई भी software आप यूज करो। तो अब वहां पर क्या आपको पता है कि कॉलम का ओरिएंटेशन कैसे देंगे? बीम का थंब रूल पता है क्या कि बीम का साइज कितना देना चाहिए, कॉलम का साइज कितना देना चाहिए?
अच्छी बात है, अगर पता है तो, नहीं पता है तो भाई पढ़ लो। मैक्सिमम टॉपिक्स मैंने यूट्यूब पे बताए हुए हैं। जितने टॉपिक्स मैं आपको बता रहा हूँ, इन टॉपिक्स की मैंने 250 घंटे की सीरीज पूरी कंप्लीट बनाई हुई है। कई बार आपको चिल्ला के बता चुका हूं कि Unique Civil Application पर जाके ऑल इन वन देख लेना, मुश्किल से एक कप कॉफ़ी का भी रेट उस पर नहीं आएगा, मुश्किल से एक दो रुपये डेली का खर्च पे life time access में ये सारे टॉपिक्स। मतलब एक स्ट्रक्चर इंजीनियर को क्या चाहिए, जब मैं इस course को बना रहा था तो मेरे माइंड में था कि मैं एक बॉस हूँ, ठीक है, और मतलब मैं एक बॉस हूं, मुझे एक एम्प्लॉय हायर करना है, तो मुझे उस एम्प्लॉय में क्या-क्या देखना है, मुझे उस एम्प्लॉय से क्या-क्या एक्सपेक्ट करता हूं मैं, वो सारा कुछ मैंने एक सौ, दो सौ साठ घंटों में रिकॉर्ड किया हुआ है। इसलिए मैं आपको बार-बार बोलता हूं कि ऑल इन वन को जरूर देखना, बहुत हेल्प करेगा। आपने स्टैट सीखा है, etabs सीखा है, फिर भी देख लो, क्यों, उसके बाद भी आपको पता चलेगा यार ये भी था, ठीक है। मैं बहुत डीप में जाता हूं, मेरे सारे पुराने बच्चों को पता है कि जो भी टॉपिक्स लेता हूं पहला पहला फोकस होता है कॉन्सेप्ट। चलिए, आपको पता है स्टेयरकेस कहाँ देना चाहिए, आपको पता है कि हमें विंडो जो वहां पे देना चाहिए, लाइक विंडो की जो प्लानिंग कर रहे हो वो कॉलम से कितना बाहर देना चाहिए, ठीक है। आपको पता है कि अगर सीएल लाइक इफेक्ट्स आएगा तो उस स्ट्रक्चर, उस स्ट्रक्चर को कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। आपको पता है कि रेनफोर्समेंट की स्पेसिंग्स कितना देंगे, ठीक है। अगर पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो इसको जानिए। एक्स्ट्रा बार कब देते हैं, ठीक है, एक्स्ट्रा बार कब देते हैं, क्रैंक लेंथ क्यों देते हैं, क्रैंक नेगेटिव मोमेंट को रजिस्ट करता है, राइट, कितना देना चाहिए पता है, उसका एंगल कितना रखना चाहिए पता है, एलडी कितना देना चाहिए, डेवलपमेंट लेंथ कितना देना चाहिए क्या पता है, अगर नहीं तो जानना चाहिए। आपको लैपिंग कितना देना चाहिए जानना चाहिए। तो एक स्ट्रक्चर इंजीनियर से वो सारी चीज़ें जो वो स्टैड और etabs में करेगा उससे मैनुअल भी हम उम्मीद करते हैं। क्यों? क्योंकि मुझे पता है, आपको भी पता है कि software है वो एक कैलकुलेटर है, थोड़ी सी मिस्टेक्स अगर की तो एरर दिखाने लगता है या फिर वो मेंबर को पास ही नहीं करेगा। अब ऐसा तो है नहीं कि एक स्ट्रक्चर में दस तरह के कॉलम लगाओगे, एज पर थंब रूल एक टाइप का कॉलम यूज कर सकते हो, दो टाइप का, तीन टाइप का, इससे ज़्यादा कॉलम का टाइप्स नहीं यूज करने चाहिए। तो फिर अगर वो फेल ही दिखा रहा है तो सॉल्व कैसे करेंगे? मैनुअल आना चाहिए। अगर मैनुअल नहीं आता है तो एक्सेल आना चाहिए। एक्सेल आता है तो आपका हेल्प बहुत होगा। जैसे फुटिंग का डिज़ाइन करना है तो अब आपको ये पता है कि फुटिंग का डिज़ाइन को अगर कहीं पे software पे करोगे, कहीं कहीं जगहों पे इतना ज़्यादा बता देता है कि भाई फुटिंग का डाटा को पॉसिबल नहीं होता, तो उसको आप एक्सेल पे बहुत अच्छे से कर सकते हो। स्टेयरकेस के डिज़ाइन पसंद है आपको पता है क्या, स्लैब की डिज़ाइन आपको पता है क्या, कैसे करोगे, rcc software से आप बहुत आसानी से कर सकते हो, या फिर एक्सेल सीट के हेल्प से भी आप स्लैब की भी, फुटिंग की भी और स्टेयरकेस की डिज़ाइन कर सकते हो। कुल मिला के पूरे मेंबर को डिज़ाइन करना है, ये आपके ऊपर है कि उसको कितना अच्छा डिज़ाइन कर सकते हो, और अगर ये आपको आता है तो आप परफेक्ट स्ट्रक्चर इंजीनियर हो। और इसके लिए जितने कॉन्सेप्ट मैंने बोले, आप लगे तो लिख लेना कहीं पर इन टॉपिक्स के नाम, और बिलीव करो इतना इंटरव्यू में तुम लेके जाओ और इंटरव्यू क्रैक करके नहीं आए तो मुझे बताना, ठीक है। फुटिंग अगर कर रहे हो तो फुटिंग के कौन कौन से टाइप्स की फुटिंग्स आप कर रहे हो, फुटिंग्स के लिए कौन कौन सा डाटा आपको इंपॉर्टेंट है, सॉइल के टाइप्स कौन सा होना चाहिए तो कहां पे कौन सी फुटिंग यूज करेंगे, पाइल कहाँ पे यूज करेंगे, पैड फुटिंग कहाँ पे यूज करेंगे, मैट फुटिंग कहाँ पे यूज करेंगे, पता है क्या? नहीं पता है तो जल्दी पता करो दोस्त, क्योंकि ये सारी चीज़ें स्ट्रक्चर इंजीनियर से उम्मीद की जाती है कि उसको आना चाहिए तभी उसको रखा जाएगा। कई लोग सोच रहे होंगे सर कि ये सब क्या मुझे पूरा पता हो तभी मैं इंटरव्यू क्रैक कर सकता हूँ। यस, ठीक है, ये सब फ्रेशर्स की चीज़ें हैं, ये सब आपने कॉलेज वगैरह में सुना है, बस थोड़ा कम स्टडी किया हुआ है। तो बिलीव करिए अगर आप इसको स्ट्रॉन्ग कर लेंगे तो आप जब इंटरव्यू में जाएंगे, इंटरव्यू फोड़ आएंगे। वैसे मैंने और भी बहुत ढेर सारे इंटरव्यू के सीरीज बना रखे हैं, आप यूट्यूब पर सर्च करोगे interview questions for structure engineers तो पाँच छः मैंने वीडियोस बनाए हुए हैं। बट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट निचोड़ था ये टेक्निकल राउंड में आपको नहीं पता होता है, जिसकी वजह से आपका रिजेक्शन होता है। तो फिर से वही सजेस्ट करूंगा आपको। और साथ ही साथ मैं आपको एक चीज़ और कहना चाहूँगा गाइस कि आप लोग प्रोजेक्ट्स करते हो, प्रोजेक्ट्स में टेक्निकल राउंड में क्या होता है भाई, टेक्निकल राउंड में टेक्निकल बंदा बैठा हुआ है आपके सामने, उसको प्रोजेक्ट के बारे में अच्छे से पता होता है और वो आपसे पूछ लेता है। और आप तो एज ए हेल्प पाँच छः लोग मिलके बनाए थे प्रोजेक्ट को, खासतौर से बी बीटेक वालों के साथ ये प्रॉब्लम होती है, पाँच छः लोगों ने मिलके बनाया था, तो भाई क्या वो सफिशियंट है? वहाँ पर आपको पूरा नॉलेज ही नहीं होता कि पूरे प्रोजेक्ट में आपने क्या किया था। और कभी अगर गलती से ये मिस्टेक हो गया कि जो आपका प्रोजेक्ट है उसके बारे में इंटरव्यूअर को बहुत अच्छे से पता है, वो आपकी बैंड बजा देगा, टेक्निकल राउंड में कहीं और नहीं जाएगा, वो प्रोजेक्ट में ही आपको फंसाता रहेगा, फंसाता रहेगा। इसलिए मैं बोलता हूं कि सीवी में ऐसे कई ढेर सारे टॉपिक सेट करो टेक्निकल के, जिससे कि आपको आइडिया लगे कि हाँ यार इस टॉपिक्स पे अगर मैंने लिख कर रखा हुआ क्या होता है, जैसे मेरे सामने आया इंटरव्यू आपको लेना है, मेरे को मेरे को मुझे आपका इंटरव्यू लेना है, तो मैं देखता हूँ कि आपका जो सीवीएस में आपने कौन कौन से टॉपिक्स लिखे हुए हैं। अगर कोई टॉपिक लिखा है तो मैं क्वेश्चन उधर ही से पुट कर लेता हूँ। क्यों? क्योंकि मेरी एक्सपर्टीज है, तो मैं उसी में भी आपको फंसा सकता हूँ। मेरा काम है फंसाना और आपका काम है फंस के बाहर निकलना, ठीक है। क्यों? क्योंकि मैं इंटरव्यूअर हूँ ना, तो इंटरव्यूअर को काम है ना कि उसको अपनी कंपनी के बॉस को बताना है कि यार ये एम्प्लॉय अच्छा है कि नहीं है, तो मैं फंसाने की कोशिश करूंगा। अगर आप जीत गए तो आपका सिलेक्शन हो चुका है टेक्निकल राउंड में, ठीक है जी। तो आशा करता हूं ये सीरीज में आपको आज टेक्निकल राउंड में कई गहराइयां पता चली होंगी, कि कई मिस्टेक्स आपको पता होंगे कि यार हमने software में तो कर रखे हैं, लेकिन software में गलत डाटा है हमें पता ही नहीं चलता है, सही डाटा है कि हमें पता ही नहीं चलता, तो ऑप्टिमाइज कैसे करेंगे। ये सारी चीज़ें अगर आपको नहीं पता है तो आप Unique Civil Application पर जाइए, वहाँ पर मैंने एक रिज्यूम शेयर किया हुआ है, रिज्यूम है उसका शुभम तिवारी का है, एक बहुत अच्छा बच्चा है, तो शुभम तिवारी का आप रिज्यूम डाउनलोड कर लीजिए, फ्री रिज्यूम है, फ्री study material में रिज्यूम का एक सेक्शन है, उसमें जाइए, शुभम तिवारी का रिज्यूम डाउनलोड कर लीजिए। उसमें देखिए उसने कितना अच्छे से टेक्निकल उसको क्या क्या आता है उसने एक्सप्रेस किया हुआ है। ऐसे ही आपको कुछ और आ सकता है तो आप कुछ और उसमें मेंशन करिए, डेफिनेटली उससे आपका ग्रो होगा। Thank you so much for watching this video, hope you like this. दस वीडियो की सीरीज ला रहा हूं, लंबी वीडियोस रहेंगी, अगर आप पसंद करते रहोगे तो आपका बहुत बेनिफिट होगा। Thank you so much, जय हिंद, जय भारत।